नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों मेरे पास ये जो हैंडसेट है samsung ब्रांड का है। आप देख सकते हैं बैक साइड में नीचे की तरफ samsung की ब्रांडिंग है और मॉडल नंबर आपको बता देता हूं। मॉडल नंबर है Samsung Galaxy S21plus5G। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है Samsung Galaxy S21plus5G। Okay, और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Samsung Galaxy S21plus5G को unlock करने का तरीका, यानी कि डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock या passwordlockremove करने का सबसे इजी और बिल्कुल सटीक तरीका। तो दोस्तों अगर आप भी Samsung Galaxy S21plus5G use कर रहे हैं और आपके डिवाइस पे किसी भी टाइप का lock लगा हुआ है, जैसे कि Pattern Lock, पिन lock या password lock, किसी भी टाइप का lock अगर आपके Samsung Galaxy S21plus5G में लगा हुआ है और आप डिवाइस को unlock करना चाहते हैं तो मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे-बैठे आप अपने Samsung Galaxy S21plus5G को unlock कर पाएंगे। डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock या password lock घर बैठे-बैठे बिल्कुल फ्री में रिमूव कर पाएंगे। ओके, तो यहाँ दोस्तों आपने देखा डिवाइस हमारी पूरी तरह से पिन lock है। अब दोस्तों इस डिवाइस को unlock करने से पहले हम आ जाते हैं डिवाइस के राइट साइड में। डिवाइस के राइट साइड में आते हैं दोस्तों तो यहाँ आपको तीन बटन्स देखने को मिलती है। सबसे ऊपर की तरफ देखिए वॉल्यूम अप, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और बिल्कुल नीचे आएंगे तो यहाँ आपको पावर unlock बटन देखने को मिलेगी। ओके, अब दोस्तों इस डिवाइस को unlock करने का जो मेथड है, सबसे पहले वो मेथड इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा, उसके बाद ये चीज़ मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। ओके, लेकिन इससे पहले दोस्तों एक चीज़ बता दूं आपको कि अगर आपके पास samsung की कोई भी लेटेस्ट डिवाइस है और आपकी डिवाइस Pattern Lock, पिन lock या password lock है तो इस कंडीशन में आप डिवाइस को पावर ऑफ नहीं कर पाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि आपकी डिवाइस पैटर्न, पिन या password lock है। ओके, मैं प्रैक्टिकली दिखा देता हूं। आप देख सकते हैं डिवाइस हमारी पिन lock है और अगर यहां ऊपर से मैं डिवाइस को पावर ऑफ करता हूं तो मैं डिवाइस को पावर ऑफ नहीं कर पाऊंगा। ऐसा इसलिए क्योंकि ये पिन lock है। ये देखिए जैसे मैंने पावर ऑफ किया ये बोला कि पहले आप पिन एंटर करिए उसके बाद आप अपनी डिवाइस को पावर ऑफ कर पाएंगे। ओके, यानी कि डिवाइस को हम पावर ऑफ नहीं कर पाएंगे। तो कैसे इस डिवाइस को unlock किया जाए, कैसे इसका पैटर्न, पिन या password lock break किया जाए, इस वीडियो को ध्यान से देखिए। आप इस वीडियो को देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे-बैठे आप अपने Samsung Galaxy S21plus5G को unlock कर पाएंगे, डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock या password lock remove कर पाएंगे। ओके, अब देखिए दोस्तों आपको करना क्या है। सबसे पहले आपको करना क्या होगा दोस्तों, अपने डिवाइस को किसी लैपटॉप या पीसी का यूज करके सिंपल यूएसबी केबल से कनेक्ट करना होगा। ये चीज ध्यान दे दोस्तों, अगर आप अपने डिवाइस को किसी लैपटॉप या पीसी का यूज़ करके यूएसबी केबल से कनेक्ट नहीं करेंगे तो आपकी डिवाइस recoverymode पर एक्टिव नहीं होगी और आप डिवाइस को unlock नहीं कर पाएंगे। ओके, तो ये चीज़ ध्यान दें, ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है इस वीडियो का। आपको सिंपल करना क्या है, किसी लैपटॉप या पीसी का यूज़ करके आपको डिवाइस को यूएसबी केबल से कनेक्ट कर देना, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, ये जो यूएसबी केबल है मैंने अपने लैपटॉप में कनेक्ट करके रखा हुआ है, ठीक है। मैं सिंपल अपने डिवाइस को इससे कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए चार्जिंग शो कर दिया। तो ये चीज़ ध्यान दे दोस्तों, आपको सबसे पहले करना क्या होगा, डिवाइस को किसी लैपटॉप या पीसी का यूज करके सिंपल यूएसबी केबल से कनेक्ट करना होगा। ओके, कनेक्ट करने के बाद अब इस डिवाइस को unlock करने का प्रोसेस मैं सबसे पहले आपसे शेयर करता हूं, उसके बाद प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो अब सुनिए दोस्तों, आपको करना क्या है। आपको सिंपल करना ये होगा दोस्तों कि ये जो वॉल्यूम डाउन बटन देख रहे हैं और ये पावर unlock बटन, ओके, आपको करना क्या है, वॉल्यूम डाउन और पावर unlock बटन, इन दोनों बटन को आपको एक साथ प्रेस करके रखना है नियर अबाउट टेन सेकंड के लिए। ओके, टेन सेकंड के बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस टोटली पावर ऑफ हो जाएगी। ध्यान रहे दोस्तों, जैसे ही आपकी डिवाइस पावर ऑफ होगी आप तुरंत वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन दोनों बटन से अपनी फिंगर तुरंत हटाएंगे और बिल्कुल तुरंत वॉल्यूम अप और ये पावर बटन, इन दोनों बटन को कंटिन्यू प्रेस करके रखेंगे। ओके, कुछ सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे तो आप देखेंगे आपकी device Samsung Galaxy S21plus5G पूरी तरह से recoverymode पर एक्टिव हो जाएगी। ओके, तो मुझे उम्मीद है मेथड आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। अब चलिए ये चीज़ मैं प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ, ठीक है। अभी भी दोस्तों आप देख सकते हैं डिवाइस हमारी पूरी तरह से पिन lock है और डिवाइस को मैंने यूएसबी केबल से कनेक्ट किया हुआ है अपने लैपटॉप या पीसी का यूज़ करके, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन दोनों बटन को आपको एक साथ प्रेस करके रखना है टेन सेकेंड के लिए। तो ध्यान से देखिए, मैंने वॉल्यूम डाउन और पावर बटन को एक साथ प्रेस किया, ठीक है। टेन सेकेंड तक प्रेस करके रखेंगे। अभी देखिएगा डिवाइस पावर ऑफ होगी। पावर ऑफ हुई, मैंने तुरंत दोनों बटन से अपनी फिंगर हटाई और ये देखिए वॉल्यूम अप और पावर बटन, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखा हुआ है। अब देखिएगा डिवाइस हमारी टोटली recoverymode पर एक्टिव हो जाएगी। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली आप देख सकते हैं हमारी device Samsung Galaxy S21plus5G पूरी तरह से recoverymode पर एक्टिव हो गई। जो स्टेप्स मैंने आपको बताया बिल्कुल same to same steps follow किया और फाइनली हमारी device Samsung Galaxy S21plus5G पूरी तरह से recoverymode पर एक्टिव हो गई। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं एंड्रॉयड रिकवरी लिखा है और नीचे की तरफ रिकवरी के सारे ऑप्शन शो कर रहे हैं, ठीक है। और अब दोस्तों ये जो यूएसबी केबल है आप डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये चीज़ ध्यान दें दोस्तों, अगर आपको डिवाइस को recoverymode पर एक्टिव करना है तो सबसे पहले डिवाइस को किसी लैपटॉप या पीसी का यूज़ करके सिंपल यूएसबी केबल से कनेक्ट करना होगा, अदरवाइज आपकी डिवाइस recoverymode पर एक्टिव नहीं होगी। ओके, तो डिवाइस हमारी टोटली recoverymode पर एक्टिव हो चुकी है। अब आगे देखिए आपको करना क्या है।
आपको डिवाइस को unlock करना है, डिवाइस का पैटर्न, पिन और password lock break करना है, तो यहाँ एक ऑप्शन आपको मिलता है वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट का। तो आपको सिंपल जाना है वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट वाले ऑप्शन पे। तो बहुत आसान है, आप सिंपल यहाँ वॉल्यूम डाउन वाली बटन को कंटिन्यू प्रेस करिए, ओके, और प्रेस करते करते आप चले आएंगे वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट वाले ऑप्शन पे। ये देखिए दोस्तों, हम आ चुके हैं वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे आने के बाद आपको ओके करना होगा। तो ओके करने के लिए मैं आपको बता दूं, आपको सिंपल पावर बटन को प्रेस करना होगा। तो चलिए मैं पावर बटन को यहाँ एक बार प्रेस करता हूँ। अब ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने पावर बटन को प्रेस किया तो यहाँ पे दो न्यू ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, कैंसल और फैक्ट्री डेटा रीसेट। तो आपको करना क्या है, आपको जाना है फैक्ट्री डेटा रीसेट वाले ऑप्शन पे। तो बहुत आसान है, आप सिंपल यहाँ वॉल्यूम डाउन वाली बटन को एक बार प्रेस करिए और आप चले आएंगे फैक्ट्री डेटा रीसेट वाले ऑप्शन पे। ये देखिए दोस्तों, हम आ चुके हैं फैक्ट्री डेटा रीसेट वाले ऑप्शन पे। अब फैक्ट्री डेटा रीसेट वाले ऑप्शन पे आने के बाद आपको फिर से ओके करना होगा और ओके करने के लिए आप पावर बटन को प्रेस करेंगे। लेकिन एक मिनट रुक जाइए। फैक्ट्री डेटा रीसेट वाले ऑप्शन पे आने के बाद आप जैसे ही ओके करने के लिए पावर बटन को प्रेस करेंगे, आप देखेंगे दोस्तों यहाँ नीचे की तरफ कुछ प्रोसेस होगा और कुछ ही सेकंड में आपकी डिवाइस unlock भी हो जाएगी। ओके, लेकिन एक चीज ध्यान दें, यहाँ आपके डिवाइस का सारा डेटा यानी कि आपका म्यूजिक, कॉन्टैक्ट, इमेज, वीडियोस या कोई भी अदर यूजर डेटा जो कि आपने डिवाइस में रखा हुआ है, तो वो सारा का सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। डेटा बचाने का कोई ऑप्शन भी नहीं है। अगर ऐसा कोई भी ऑप्शन होता तो इस वीडियो में मैं आपसे जरूर शेयर करता। ओके, तो चूंकि दोस्तों हमें डिवाइस को unlock करना है, इसका पैटर्न, पिन और password lock break करना है, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया कि फैक्ट्री डेटा रीसेट पे आपको ओके करना होगा, यानी कि पावर बटन को प्रेस करना होगा। तो चलिए मैं पावर बटन को यहाँ एक बार प्रेस करता हूँ। अब नीचे की तरफ ध्यान दीजिए, नीचे की तरफ आपने ध्यान दिया दोस्तों, पहले फॉर्मेटिंग डेटा लिख के आया, उसके कुछ सेकंड बाद लास्ट में आपको एक मैसेज आ जाएगा डेटा वाइप कंप्लीट का। बिल्कुल नीचे की तरफ देखिए, डेटा वाइप कंप्लीट का मैसेज आ गया। ओके, डेटा वाइप कंप्लीट का मैसेज आ गया, यानी कि अब आपकी डिवाइस टोटली unlock हो चुकी है। जैसे ही डेटा वाइप कंप्लीट का मैसेज आएगा, डिवाइस आपकी बिल्कुल पिछली बार की तरह recoverymode पर एक्टिव हो जाएगी। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है। डेटा वाइप कंप्लीट हो गया, डिवाइस हमारी unlock हो गई, तो अब आपको डिवाइस को रिबूट करना है। सबसे पहला ऑप्शन देखिए रिबूट सिस्टम नाउ का है। तो डिवाइस को रिबूट करने के लिए आप सिंपल यहाँ पावर बटन को एक बार प्रेस करेंगे। तो चलिए मैं पावर बटन को यहाँ एक बार प्रेस करता हूँ और जैसे ही आप पावर बटन को प्रेस करेंगे दोस्तों, आप देखेंगे आपकी device Samsung Galaxy S21plus5G यहाँ पे रिबूट हो जाएगी। आप देख सकते हैं डिवाइस हमारी रिबूट हो गई और अब आप वेट करिए डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने के लिए, चालू होने के लिए। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब आपकी device Samsung Galaxy S21plus5G reboot होकर पूरी तरह से एक्टिव होगी तो आप देखिएगा आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का lock शो नहीं करेगा और आपकी device Samsung Galaxy S21plus5G पूरी तरह से unlock हो जाएगी, पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगी।
तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बताया Samsung Galaxy S21 Plus 5G को unlock करने का तरीका, यानी कि डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock या passwordlockremove करने का सबसे इजी और बिल्कुल सटीक तरीका। और मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद घर बैठे बैठे बिल्कुल फ्री में आप अपने Samsung Galaxy S21 Plus 5G को unlock कर पाएंगे, डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock या passwordlockremove कर पाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ दोस्तों आप मुझे सपोर्ट करिए, क्योंकि मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से आप हमारा YouTube Channel सब्सक्राइब कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। दोस्तों ये जो मेथड है, इस मेथड को बोलते हैं hardreset. और जब भी आप डिवाइस को hardreset करके unlock करते हैं तो डिवाइस एक्टिव होने में मैक्सिमम एक से दो मिनट लगता है। एक से दो मिनट बाद देखेंगे आपकी डिवाइस रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगी। और ये देखिए दोस्तों, मैक्सिमम हमने एक मिनट वेट किया, डिवाइस हमारी रिबूट हुई और रिबूट होकर डिवाइस हमारी पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है। और जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि जब आपकी डिवाइस रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव होगी तो आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का lock शो नहीं करेगा। ओके, पहले डिवाइस हमारी पिन lock थी, लेकिन अब देख सकते हैं अब डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का lock शो नहीं कर रहा है। ओके, तो चलिए मैं कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके आपको दिखा देता हूँ। तो एंड्रॉयड सेटअप करते हैं, तो इसके लिए सिंपली हम क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ स्टार्ट पे। ओके, यहाँ से आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, तो यहाँ से आप इंग्लिश इंडिया अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लें। ओके, उसके बाद यहाँ से सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ देखिए एग्री टू ऑल का ऑप्शन मिलता है, तो आप सिंपल इस बॉक्स को चेक करें। उसके बाद नीचे से नेक्स्ट पे क्लिक करें। ओके, उसके बाद आपको सिंपल मोर पे क्लिक करना है। वंस अगेन आप एग्री पे क्लिक करें। ओके, यहाँ देखिए चूज ए वाईफाई नेटवर्क वाले ऑप्शन पे हम आ चुके हैं। नीचे की तरफ आपको स्किप का ऑप्शन मिलता है, तो आप सिंपल स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करें। ओके, यहाँ से आपको सिंपल डोंट कॉपी पे क्लिक करना है। कुछ सेकंड यहाँ वेट करेंगे। उसके बाद सिंपल आप नीचे से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। ओके, उसके बाद आपको सिंपल मोर पे क्लिक करना है। यहाँ से आप एक्सेप्ट पे क्लिक करिए। ओके, ये देखिए प्रोटेक्ट योर फोन का ऑप्शन आ गया। तो यहाँ से दोस्तों आप चाहें तो अपने डिवाइस में फिर से पैटर्न, पिन, पासवर्ड, फेस या फिंगर lock अप्लाई कर सकते हैं। मैं इस ऑप्शन को स्किप करूंगा, इसलिए नीचे की तरफ देखिए स्किप का ऑप्शन है, तो मैं सिंपल स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। उसके बाद स्किप एनीवे, कुछ सेकंड वेट करेंगे।
ओके, उसके बाद आपको सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। ये देखिए स्किप का ऑप्शन मिलता है तो आप सिंपल स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करें। वंस अगेन आप स्किप पे क्लिक कर दें। ओके, ये देखिए you are all setup. Last में आपको मिलता है फिनिश, तो आप सिंपल फिनिश पे क्लिक कर दें। ओके, और ये देखिए दोस्तों कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप मैंने आपको करके दिखा दिया। फाइनली हमारी device Samsung Galaxy S twenty one plus five G, इसका पैटर्न, पिन या password lock पूरी तरह से रिमूव हो गया और फाइनली हमारी डिवाइस पूरी तरह से unlock हो गई। ओके, तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस है Samsung Galaxy S twenty one plus five G को unlock करने का, यानी कि डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock या password lockremove करने का। ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये ट्रिक आपको कैसा लगा, प्लीज़ दोस्तों कमेंट करके इस वीडियो के बारे में, इस ट्रिक के बारे में आप अपनी राय मुझसे जरूर शेयर करिएगा। वीडियो के लास्ट में एक बार फिर से मैं छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप मुझे जरूर सपोर्ट करिए, क्योंकि मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। मुझे सपोर्ट करने के लिए आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से आप हमारा YouTube Channel सब्सक्राइब कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। तो वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.